अलो फ्रिंज आजाम बनाने वाले सबसे आसानी तरीका से माटन कर्री इसे बनाना बोधी आसाने आवर ये जिल्दी बन भी जाता है माटन कर्री बनाने के लिए कुकर में दो स्यमस स्थेल एक समस गी डालकर गरम कर लेगा गरम ओने कबाद दो तेज पत्ता अवर खड़े मासाले 10 अर्ज मिर्च, खड़ी पत्ता, एक कटावा प्यास, दो बड़ा चमस अध्रक का फेश्ट, एक सोटा चमस लासुन का फेश्ट, दो चमस नमक, एक चमस गरम मासाला, एक चमस दनिया पावडर, एक चमस अल्दी डालकर इने दो मिनिट के लिए फ्राइ कर लेगा अब एक किलो दोयाववा माटन डालकर अच्चा से मिला लेगा पाच मिनेट के लिए कुक्कान का डाक्कान रखके पाच मिनेट के बाद मिक्स कर लेगा अब दो गलास पानी डालकर अच्चा से मिला के फुल ग्यास पे पास मिनेट पाका कर एक बड़ी चमस सुका नारियल पावडर डालकर अच्चा से मिला लेगा अब कुक्कर का डाक्कर लगा के 10 सीटी आने तक पाका लेगा 10 सीटी पे भी मटर नहीं पाकेगा तो आओ सीटी लगा सकते हो अधा निम्बू का रस डालकर अरा दनिया डालकर अच्चा से मिला लेगा और चेक कर लेगा माटन पाकाया के नहीं अमारा माटन अच्चा से पक सुकाए जब आपको जिल्दी में माटन बनान आए तो इस रेशीपी कु जारू ट्राइ करे वीडियो अच्चा लगा तो वीडियो कु लाइक कमेंड शेर करे और साइनल कु सास्पर करे अगला वीडियो में पीर मिन्ते